तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि टीकाकरण में जो प्रतिशत के आधार पर रुपया मिलता है तो उसका प्रतिशत आप किस तरीके से निकाल सकते हैं, उसका तरीका क्या है। तो स्क्रीन में आप देख सकते हैं कि कितने प्रतिशत के बीच में कितना रुपया मिलता है टीकाकरण का। और यहाँ साथ में मैंने आर एस के साथ साथ रुपया भी लिख दिया है। अगर जिनको आर एस समझ में ना आए तो रुपया देख करके समझ सकते हैं। इसमें कमेंट मत कीजिएगा कि आर एस के साथ साथ रुपया क्यों लिखे हैं।
Welcome guys, मैं हूं आपका दोस्त mrk और आप देख रहे हैं आशा सहायता समूह।
तो प्रतिशत निकालने के लिए आपको दो चीज का पता होना चाहिए कि ड्यूलिस के आधार पर कितने लोगों का नाम था और कितने लोगों को टीका पड़ा। जैसे मेरे ड्यूलिस के आधार पर सत्रह लोगों का मैंने ड्यूलिस में नाम चढ़ाया था और उनमें से मात्र चौदह लोगों को टीका पड़ा, तीन लोग छूट गए थे। तो अब क्या करना है, कैलकुलेटर में आना है आपको। तो कैलकुलेटर में आपको लिखना पड़ेगा, जैसे मेरे चौदह लोगों को पड़ा था, चौदह भागा सत्रह गुणी सौ, मतलब चौदह को डिवाइड कर देंगे सत्रह से और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, तो आपका प्रतिशत निकल जाएगा। जैसे मेरा यहाँ बिरासी पॉइंट पैंतीस उनतीस चार सौ बारह हुआ है, तो मात्र आपको बिरासी पॉइंट पैंतीस लिखना है। तो देखिए आपको याद रखना है, जैसे जितने लोगों को टीका पड़ा उसको पहले लिखना है, उसके बाद भाग कर देना है जितने लोगों का ड्यूलिस में नाम था, उसके बाद गुणा कर देना आपको सौ से आपका प्रतिशत निकल जाएगा। जैसे मेरा बिरासी पॉइंट पैंतीस निकला है तो ये इक्यासी प्रतिशत से नब्बे प्रतिशत के बीच में आता है, तो मुझे डेढ़ सौ रुपया मिलेगा। तो इस फॉर्मूला को आप याद रखेंगे और इसी तरीके से प्रतिशत निकालेंगे। और प्रतिशत के आधार पर किस तरीके से ashwinapp के द्वारा रिपोर्ट भेजा जाता है, मैंने पहले ही वीडियो अपलोड कर दिया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए आशा सहायता समूह।